जो बोले सो निर्वै प्रियम परम्पिता प्रमाह heat आप आज आप थोड़ा कुछ पास से इन प्लांट को धेक पाइनगे तो यह प्लांट आपको एक रबड की तरा दिखाई देंगे यह प्लांट बहुत ही लग्की प्लांट है और बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत प्लांट है थोड़ा मैं आपको पास से दिखाने जारू आप देख सकते दिखिए सेकुलेंट से ही प्लांट है आप इने सेकुलेंट की विडैटियों से ही देख सकते हैं और यह प्लांट बहुत ही ज़्यादा रबड की तरह दिखने वाले प्लांट है और बहुत आसानी से कटिंग के द्वारा चनने वाले भी प्लांट है आप भी इन प्लांट को जरूर लगाएं ये प्लांट बहुत आसानी से आपको किसी भी नरसरी से मिल जाएंगे मैं भी देखिए इन प्लांट को आप सबी के सामने से लिए सेर कर पा रहा हूँ मुझे य आपको पहले भी बताता हूँ और बता रहा हो हमें आज के शमय में आज की दौर में परियवण में रहने के लिए परियवण में को सोच रहने क्लिए बहुत ज़्धा से जाद प्रांट लगाने होगी आप बी ऐसे ऐसे प्रांट जबुर लगाए तो देखे क्रेसुला एक कुछ ऐसा प्लांट है कि आप इसे कटिंग के दुआरा जादा से जादा जरूर बना सकते हैं क्रेसुला को आप देखे कभी भी किसी भी पोट में लगाते हैं तो इसमें पानी की मातरा कम से कम रखे इसकी पत्तिया देखे मैं आपको बता चुकाव की तो सबसे पहले देखिए इस क्रेसुला को आप थोड़ा अच्छी से अच्छी वर्मी कंपोस्ट में ही लगाए और अच्छे से पोट में लगा सकते हैं आप देख सकते हैं इस समय भी प्लांट छोटे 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 बेग में लगए आपको दिखाई दे रहे होंगे तो आप भी देखिए इन खुबसूरत क्रेसिला को जरूर लेकर हैं क्रेसिला को देखिए सबसे ज़्यादा अपने घर में लगाना क्यों पसंद करते हैं देखिए कुछ मनी प्लांट के फाइदे होते हैं कुछ कड़ी पत्ते के फाइदे होते हैं बहुत ही जादा कुछ ऐसे प्लांट है जिने मैं आप सभी के सामने सेर कर पाता हूँ यह भी बताता हूँ कि देखिए इन प्लांट को अपने घर में आप लगाते हैं तो इन से बहुत ज़्यादा फाइदे होते हैं फाइदे मन प्लांट होते हैं कुछ देखिए ऐसी वराइटिया प्लांट की होती है क उन्हें हम गिनी भी नहीं पाते और देख भी नहीं पाते और पता ही नहीं चलता कि इन प्लांट के कितने फाइदे तो देखिए क्रैसुला के भी आपको बहुत ज्यादा फाइदे होंगे देखिए मैं आपको कुछ इसके बारे में यही बता पाऊंगा कि यदि आप प्लांट है आप इसे ज्यादा तर तो देखिए लग्की प्लांट ही मानते हैं यदि करैसुला आप अपने घर में लगाते हैं तो इसे कुछ लगाने से बहुत ज्यादा से ज्यादा फाइदे होंगे और फाइदे मनी प्लांट है देखिए मैं आपको कुछ यह भी बता रहा मैं भी देखिए आप सभी के सामने ये बहुत ही दो खूब सूरत क्रेसुला के प्लांट शेर कर रहा हूँ और इनके बारे में थोड़ी बहुत ही आपको जानकारी देही पाँगा तो देखिए मैं इनको लेकर तो आ गया हूँ और ये भी आपको बताऊंगा कि आप इसे जर बढ़ी करैसुला प्लांट को लेकर तो आ जाते हैं इस समय हम इस प्लांट को नरसरी से आ जाते हैं तो इसमें अपने घर में अच्छी से सिवरिम कंपोस्ट अच क्राश्य करेसुलों में पानी की मात्रा कम 시 कमी रखे यदि देखिए कुछ आपको ऐसा लग रहा है कि आप ख्रइसुला को प्रांट को कुछ ज़्यादा बड़ी पोट में लगा दिए अर्प्लांट चोटा है तो देहिए पानी की मात्रे में धेक्रिक के में फिर भी आप कम से कम रखे हैं ये सोच रहे ये कि हमारे पास बढ़ा है और हमारा प्लांट चोटा है तो देखे बहुत जल्दी से हमारा प्लांट ग्रोथ हो जाएगा और बहुत जल्दी से इसमें बहुत जादा पतिया भरजेगी आप ऐसी गलती कभी मत कीजिए क्रैसुला को अब देखे मीडियम पोड के साइज में लगए चोटे सी चोटे पोड में करनी इस्टार्ट लेगी आप देख सकते हैं इस समय प्लांट बहुत ज्यादा स्वस्त और बहुत ही ज्यादा घ्रीन आपको दिखाई दे रहे हैं तो आप भी देखिए इस खूब सूरत करेंसों को जरूर लेकर और देखिए जदिए को पत्या मैं आपको पास से इन बखिए में लगा को क्रेसुला के दो प्लांट आपको नुज़ने आ रहा हैं मैं इने धेए मीडियम सीज्ड के पोत्र पी मूझे इन प्लांट को ज़्यादा बड़े शुट पोत्र की जरूत नहीं यह चाहते हैं तो मैं तो आपको यह कोऊंगा कि इसे कटिंग से दौरा ज़रूर बनाएं यद आप क्रैस्थ लोग को कुछ ऐसा है कि यह प्लांट pani जब्हूत है च्पारियसनी बैांट में लिग olmaz other day ये उदिक पास ने ख्याइँ को आप या When u यह तो यह बहुती छोटे प्रांच बहुती ज्यादा खुबसूरत दिखाई दिये और इसलिए मैं आप से भी के सामने इन्हें शेर कर पा रहा हूँ लेकर आ गया थो तो आप भी इन्हें ज्यादा से ज्यादा लगार बहुती खुबसूरती है इनसे ले